था कि छोटे Rate से लेकर के बड़े Rate तक आज पशुधन भाई के पास है। मात्र बीस हज़ार रुपये। देखें भाई, बहुत ही खूबसूरत जो मोरा नस्ल का एक जो बुल है, आप
मदर मिल्क रिकॉर्ड है जी है छब्बीस किलो सात सौ ग्राम एच एल डी बी में।
खीरा जो बोलते हैं दूध दांतों का मिल्क टिथ में ये अभी फ़िलहाल। नमस्कार पशुपालक साथियों, मैं प्रवीण फौजी आपके अपने YouTube channel Parveen Murrah farm पर आपका स्वागत करता हूं भाई। दोस्तों, आज की वीडियो भाई बालोट गांव से लेकर के आए हैं, जो कि ज़िला रोहतक में पड़ता है। और आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूं भाई, इधर से आपने पहले भी वीडियो कवर करी है, ये दूसरी वीडियो है इस भाई की, और काफ़ी आप लोगों ने उसको भाई पसंद भी किया था, मिलियनों में उस वीडियो को देखा भी था। तो आज उसी कड़ी में आप लोगों को वीडियो स्टार्टिंग से पहले बताना चाहता हूँ, काफ़ी अच्छी गायें छोटे Rate से लेकर के बड़े Rate तक बिक्री वाली हैं, और एक बहुत अच्छा खूबसूरत बुल जो भाई के पास है वो भी आज सेल के लिए है। तो ये मैं आपको बताऊंगा भाई कैसे कैसे उनका रिकॉर्ड है, क्या है और कितने पशु सेल के लिए हैं। पहले भाई का पूरा एड्रेस पता जान लेते हैं, फिर सारी बातें करेंगे। नमस्कार जी भाई साहब।
नमस्कार जी भाई साहब। फौजी साहब आपका भालोट का मान में बहुत बहुत धन्यवाद है। जितने भी साथी यूट्यूब पर चैनल देखने लग रहे सारे ना राम राम।
राम राम भैया, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद भाई आपका। तो भाई बहुत छोटी एज है आपकी और अच्छा पशुपालन का काम कर रहे हो, अच्छी ब्रीड पे आप काम कर रहे हो, बड़ी खुशी होती है जब युवा साथी आगे आते हैं। तो आप कितनी एज होगी भाई अपनी?
मेरी अठारह साल होगी फौजी साहब।
अट्ठारह साल एज होगी। तो अठारह साल में खूब शौक हो रहा है, काफ़ी सालों से काम कर रहे हैं।
हाँ जी बड़ी बढ़िया सो गया कई साल हो गए जी काम करते।
हाँ, कई साल हो गए।
हाँ जी।
तो कैसी बचत आ रही पशुपालन में? बड़ी मजा आता है, संतुष्टि होती है काम करके?
ना जी बढ़िया नु है ठीक है ठीक चल रहा है अच्छा।
अच्छा काम भी कर रहे, पढ़ाई भी साथ के साथ चल रही, पढ़ाई भी कर रहे हो, घर का दूध हो जाता है।
हाँ जी साथ की साथ पढ़ाई चल रही है। हाँ जी। हाँ जी बढ़िया दूध हो जाए।
दूध का क्या Rate जाता है भाई?
दूध का रो Rate जी दूधिया लेता है साठ रुपये और जो नॉर्मल लोटे वाले गांव वाले वे लेते हैं सत्तर रुपये जी।
हाँ, सत्तर रुपये किलो।
हाँ जी।
तो ये भाई आप लोगों को बात बताऊं जानकारी के लिए, ये Rate है इधर का जो रोहतक का बालोट गांव है। और कितने पशु अभी सेल के लिए हैं आपके पास?
पशु दे जी पाँच छः पशु सेल के लिए है।
गाय कितनी है?
गाय है जी चार।
चार।
हाँ जी।
चार गाय सेल के लिए है।
हाँ जी।
और और
और एक अपने पास बुल है।
बुल है, ठीक है।
हाँ जी।
तो ये देखें भाई, चार गायें जो सेल के लिए हैं, एक जो अच्छा बुल है अभी आप लोगों को दिखाएंगे और फिर आप भी खुद देख करके बताना कि कैसा आपको पशुधन भाई का लगा। तो भाई जो गायें सेल के लिए हो आप लोगों को बता देता हूँ, फिर एक एक गाय को दिखाएंगे खोल करके। तो फर्स्ट में जो गाय है फर्स्ट टाइमर है, अभी मुंह से दो दांत करने लग रही है, ये भी जानकारी के लिए बता देता हूँ। और अगर हाइट लेंथ की बात करें, फुल हाइट लेंथ की है, काफ़ी अच्छे जो थन निकाल रही है। तो कितने महीने की गाभिन है भाई ये?
ये पांचवें महीने में लग रही है जी पर।
पाँचवें महीने की गाभिन है। और कौन से सीमन की है, कुछ पता है इसका?
ये जो गांव में पंचायती हो ना अपने पंचायती खाकड़ की है और एक गौशाला है उसमें इसने प्रेग्नेंट करवा के लाए थे।
हाँ जी, अच्छा, हाँ जी, उधर उधर प्रेग्नेंट करा के ले।
हाँ जी।
ठीक बढ़िया सांड है।
बढ़िया सांड है वो।
तो
HLDB से लाए हुए उसने भी।
तो ये देखें भाई जो जो सांड है गौशाला में HLDB से जो आया हुआ है उससे अब की बार ये खुद गाभिन है। ठीक है तो ब्याने का कितना टाइम बताया आपने?
पांचवें महीने में लग रही है जी।
पाँचवें महीने में अभी अभी लगी है।
हाँ जी हाँ जी।
ठीक है तो ये देखें भाई जो आप लोग हरियाणा नस्ल को जो पसंद करते हो उसी की खूबसूरत एक आज जो बच्चिया है वो निकल करके आई है, जो कि गाभिन भी है पाँच महीने की। सबसे बड़ी बात यह है हाइट लेंथ के हिसाब से देख सकते हो। और जो चाल में बात करूं, जैसे भाई हम घोड़े की चाल को पसंद करते हैं उसी तरह जैसे ये गाय हैं, इसकी चाल को अगर आप भी देखोगे तो बड़ी सुंदर आपको दिखती होगी। और हाइट तो बहुत ही अच्छी हाइट है और उम्र के हिसाब से बहुत अच्छी हाइट लेगी। आप आगे से भी देख सकते हो इसकी सुंदरता कितनी अच्छी है। और भैया उम्मीद कर सकते हैं कि जैसे जैसे इसकी एज बढ़ेगी तो और भी अच्छी हाइट लेगी और भी अच्छा शरीर इसका सुंदर सुडौल बनेगा। तो भाई ने पहले ही बता दिया कि पाँच महीने की गाभिन हो चुकी है, जो गौशाला का जो HLDB से नंदी आया हुआ है उससे ये गाभिन भी है। एक बार थनों की क्वालिटी आप देख सकते हो ताकि आपको पता चले जो अगर जा इसको ख़रीदना चाहते हो तो भाई ब्याने के बाद कितने अच्छे सुंदर थन निकालेगी।
ए,
तो ये देखें भाई जो अनुभवी पशुपालक है उनको मैं दिखा देता हूँ, थनों की जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है ताकि जो उनको पहचान हो जाए भाई ये ब्याने के बाद भी बहुत अच्छे थन निकालेगी। और ये पोल देख सकते हो जो माथे पे और भी अच्छा जो हरियाणा नस्ल की एक पहचान होती है।
ए,
और ये थुई देख सकते हो जो बिल्कुल टांगों के ऊपर बहुत अच्छी जो थुई और हाइट लेंथ की भी काफ़ी टैल भी बहुत अच्छी है। तो इसका रेट का और पता करना चाहेंगे भाई कैसे किस Rate के?
Rate जिसका कोई बढ़िया वो मिलेगा दे दें सेवादार।
अच्छा
इसने एक रेट फिक्स रेट बता दीजिए जिसका एक लाख रुपए की दे देंगे इसने।
एक लाख, ठीक है।
एक लाख रुपए सेल कर देंगे।
तो ये देखें भाई एक लाख रुपए जो इसकी कीमत है भाई ने आकी है अगर जब कोई इस पशुधन को ख़रीदना चाहता है तो। और उसके बाद एक जो सवर्ण कपिला गायें भी भाई के पास बहुत सुंदर देख पा रहे हो भाई, काफ़ी श्रवण जो कपिला गाय को पसंद करते हैं उनके लिए भी एक अच्छी आज वीडियो होने वाली है। तो देख सकते हो सवर्ण कपिला की आप पहचान देख सकते हो, चाहे उसकी आंखें देखें, मुंह देखें, बनावट देखें, कोई भी मतलब अगर आप देखोगे तो उसी तरह जैसे श्रवण की तरह चमकती हुई ये गाय हरियाणा नस्ल की। और ब्याने का अभी टाइम बाकी है इसका। कौन सी ब्यात में बच्चा देगी भाई आपके?
या सेकंड ब्यात में ब्याह होगी जी।
सेकंड ब्यात में। तो फर्स्ट ब्यात में कि कैसा रिकॉर्ड रहा भाई इसका?
फर्स्ट ब्यात महीना काटा जी ग्यारह बारह लीटर दूध।
ग्यारह बारह के जी दूध। तो आपकी बार कैसे क्या बन है?
हाँ जी। अब की बार गांव के पंचायती नंदी तक क्या बने जी।
पंचायती नंदी से ही गाभिन है।
हाँ जी।
ठीक है
बढ़िया बढ़िया नंदी है उस तक क्या बने जी।
तो ये देखें भाई जो सवर्ण कपिला जो गायें आप लोगों को ये दिखा रहे हैं, ये भी काफ़ी अच्छी सुंदर जो गायें है, बहुत अच्छी खूबसूरती की। और काफ़ी फ़ोन आते हैं, काफ़ी लोग पसंद भी करते हैं भाई कोई सवर्ण कपिला गाय, क्योंकि इसको काफ़ी शुभ माना जाता है। और कृष्ण भगवान का आपने देखा होगा, इसके भाई भगवान को ये गायें सबसे प्यारी लगती हैं, इसलिए जो गाय की सेवा करते हैं तो भगवान उनके प्रिय भी होते हैं। और आज उसी कड़ी में एक सुंदर गाय आप देख पा रहे हो भाई, गाय को तो वैसे भी काफ़ी फ़ायदे बताए हैं, सेवा अगर कोई करता है तो उसके घर में काफ़ी फ़ायदे पहुंचते हैं। और गाय का दूध और घी तो हमेशा ही हमारे वैज्ञानिकों ने भी दर्शाया है कि इसका जो गाय का दूध और घी है वो जो इसके मुकाबले का कोई तोड़ ही नहीं है। यानी कि चाहे वो भाई बीपी के लिए, चाहे शुगर के लिए, चाहे कैसे भी कोई भी आदमी इसका गाय का जो दूध घी पीता है उसको इसके फ़ायदे का पता चलता है कि भाई गाय के दूध में कितने फ़ायदे हैं।
बस बस आजा आजा।
और आप लोग जो भी गौ माता से प्यार करते हैं भाई, पसंद करते हैं, अगर कोई रखना चाहता है तो वो खरीद भी सकता है। तो थनों की क्वालिटी और देखें, मैं इसका रिकॉर्ड जान लेता हूँ। कितना टाइम है भाई ब्याने का इसका?
इसका जी नौ में भी नहीं लग गया प्रेगनेंट एक महीना मान के चलो इसका कम से कम।
नौवें महीने में लगी, यानी एक महीना। तो इसका Rate क्या रहेगा भाई एक महीने?
Rate इसका जी साठ हज़ार रुपये।
साठ हज़ार रुपये। तो ये देखें भाई सवर्ण कपिला का जो Rate रखा भाई ना, साठ हज़ार रुपये इसका Rate रखा है।
हाँ जी।
तो जो भी साथी इसे सवर्ण कपिला को खरीदना चाहता है तो इसका साठ हज़ार रुपये Rate है।
बिल्कुल शांत शरीफ, बिल्कुल कहीं बात फिर कहीं तक घूमो।
ठीक है। और जो तीसरे नंबर की है भाई इस,
तीसरे नंबर पर जी क्रॉस क्रॉस ब्रीड की गाय है।
तो जो ये तीसरे नंबर की है इस गाय को भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ भाई। और आप देख पा रहे हो भाई थोड़ी क्रॉस में लग रही है ये गाय। और ये कौन से ब्यात में बच्चा देगी?
ये जी तीसरे ब्यात में बच्चा देगी।
तीसरे ब्यात में। कौन कितने दिन की क्या बिना भाई ये?
हाँ जी। यह जी नौवें महीने में लग रही है।
ये भी नौवें महीने में, यानी कि पंद्रह सोलह दिन बाकी है।
पंद्रह सोलह दिन रहते हैं इसके। हाँ जी।
तो इसका क्या Rate रखा है?
इसका जी इक्कीस हज़ार रुपये की सेल कर देंगे।
इक्कीस हज़ार रुपये।
हाँ जी।
तो ये देखें भाई, जो भाई ने बिल्कुल एक जो मैं ये वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि छोटे Rate से लेकर के बड़े Rate तक आज पशुधन भाई के पास है, मात्र बीस हज़ार रुपये इसकी भाई कीमत है।
बिल्कुल शांत शरीफ और जी देखो।
तो भाई जी इसकी जो बात करें आपकी बार क्या अपन कौन से से करा है,
यह जी सीमन रखवा रखा पता नहीं कौन सा रखवा रखा है।
कौन से से?
सीमन से पर ये क्या बन।
अच्छा, आप लेकर के आए थे इसको, तो क्या दूध का रिकॉर्ड बताया भाई इसका दूध का कितना दिया?
हाँ जी लेकर के आए थे इसको। वे बता रहे थे जी ग्यारह बारह लीटर दूध निकाला हमारे पास है दूसरे ब्यात में।
ग्यारह बारह के जी दूसरे बार,
हाँ जी हम भी ग्यारह बारह किलो की दूध उम्मीद मानने के लिए आए थे दूसरे तीसरे हाँ जी।
तो आपकी बार तीसरी बार पे आएगी। तो ये देखें भाई बिल्कुल स्पष्ट बताई है, ये नहीं है कि भाई चौदह पंद्रह दूसरे ब्यात में काटा है, आपकी बार पंद्रह देगी या सोलह देगी अठारह देगी, यानी कि बिल्कुल भाई यही कह के ले, ले आए हैं कि बारह के जी तेरह के जी दूध उसने दिया है, तो अब की बार भी उतना ही दे सकती है, थोड़ा बहुत बढ़ेगी तो बहुत अच्छी बात। इसलिए इसका भाई बीस हज़ार रुपये इसको भाई देने की जो बात करी है भाई ने, इक्कीस हज़ार रुपये इसका मोल कराया है। ठीक है, तो एक बार खोल के और दिखा दें भाई। तो ये देखें भाई आप लोगों को बात बताऊं, अभी जो थनों को ये खोलती हुई है गायें, अडर क्वालिटी देख सकते हो। और जो अभी ब्याने के पंद्रह सोलह दिन अभी शेष बाकी हैं, और बिल्कुल जो छोटा Rate होता है यानी कि बीस हज़ार रुपये कोई ज़्यादा बड़ा Rate नहीं है। तो जो साथी दूध के लिए रखना चाहते हैं उसके लिए मैं ये कह सकता हूँ बहुत अच्छा Rate है बीस हज़ार रुपये। और इससे पहले जो बड़े Rate की भी दिखाई दी हो, यानी कि जो ब्रीडिंग पे काम करने चाहते हैं तो वो गायें भाई की थोड़ी ही Rate ज़्यादा लगेगा। जो साधारण पशुपालक हैं उनको, और जो ब्रीड पे काम करते हैं वो तो पहचान होती है उनकी। तो इसलिए ये देखें, अगर जो इसको भी ख़रीदना चाहता है तो मैंने जो चलाने का मकसद ये है भाई सबको आपको पता चले कि और किसी प्रकार की कोई कमी नज़र अभी फ़िलहाल दिखाई नहीं दे रही। थनों की जो क्वालिटी है वो अच्छी है, चारों थन अच्छे निकालती हुई नज़र आ रही है। तो उम्मीद कर सकते हैं कि भाई अच्छे से रहेगी। जो दूध की बात बताई है वो भाई ने बताई दिया कि सेकंड बैच में भाई बारह के जी दूध भी दिया है। तो अभी जो चौथे नंबर पे है भाई वो कोई कैसी है?
वो जी हरियाणा नस्ल की बछड़ी है चार सौ साठ की।
एच आठ सौ साठ की।
हाँ जी।
तो ये देखें भाई भाई के पास वैसे तो बहुत अच्छे अच्छे पशुधन है मुर्रा नस्ल के भी, जिसमें कटड़ा सेल के लिए वो बाद में दिखाऊंगा, लेकिन जो एच आठ सौ साठ की जो एक बच्चिया है बहुत अच्छी, जो यानी कि आप ब्रीडिंग के ऊपर काम करते हो तो उसके लिए एक बहुत अच्छा मौका है। एच आठ सौ साठ का आज आपको रिजल्ट देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी जो एक हरियाणा नस्ल की जो टैल होती है बिल्कुल देख सकते हो, जो घुटने तक की हाइट भी काफ़ी अच्छी ली है और माथे में आपको एक एक जो पोल है, चद्दर है, सारी चीज़ें दिखाएंगे।
उम्र की भी जी थोड़ी है, साढ़े आठ मंथ की हुई है भैया।
साढ़े आठ मंथ की हुई है, ठीक है।
हाँ जी।
तो इसकी माँ का क्या दूध दाद रहा
इसकी माँ का जी सोलह प्लस का रिकॉर्ड है, HLDB में है।
अच्छा, सोलह प्लस HLDB का, ठीक है।
हाँ जी।
तो ये देखें भैया HLDB में भी इसकी माँ का रिकॉर्ड हो चुका है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। तो ये किस Rate की होने वाली भाई?
यह जी मात्र पच्चीस हजार रुपये की।
मात्र पच्चीस हजार की।
हाँ जी।
तो ये देखें भाई HLDB के सीमन की आपको बात बता दूं, पच्चीस हजार रुपए की आज आपको खुद एक तैयार करी हुई ब्रीड मिल रही है, जिसका माँ का भी रिकॉर्ड HLDB में करवा रखा है, ठीक है।
इससे ज्यादा तो जी पच्चीस हजार रुपये ज्यादा इसको दूध पिला रखा है।
पच्चीस हजार से ज्यादा तो दूध पिला रखा है।
हाँ जी।
बिल्कुल सही बात है भाई, किसी नस्ल को तैयार करते हैं तो उसमें टाइम तो लगता ही है और काफ़ी उसका भाई खर्चा भी बहुत हो जाता है। तो आपने जो पहले वाली जो गाय दिखाई थी जो बछिया, वो उसका क्या Rate बताना?
हाँ जी। उसका एक लाख रुपए जी।
एक लाख रुपए। तो उसकी माँ का क्या, माँ का क्या दूध का रिकॉर्ड है?
उसकी माँ का भी साढ़े सोलह प्लस का रिकॉर्ड है।
साढ़े सोलह किलो प्लस का रिकॉर्ड रहा है।
हाँ जी।
तो ये मैं उसका पूछना भूल गया था, इसलिए मैं अभी कवर कर रहा हूँ भाई। जो उसकी माँ का जो फर्स्ट में लाख रुपए जो मांग रहा है, काफ़ी अच्छी हाइट जो सुंदर आपको नजर आई होगी।
सेकंड ब्यात में जी उसका साढ़े सोलह प्लस।
उसका सेकंड ब्यात में उसकी माँ का साढ़े सोलह के जी रिकॉर्ड भी है दूध का, जैसे ही इसका भी बताया है। आठ सौ साठ की जो बताई थी भाई ने पच्चीस हज़ार इसका जो मोल कराया है। और आप लोगों को जानकारी के लिए बता देता हूँ, काफ़ी अच्छा मतलब एच आठ सौ साठ का रिकॉर्ड रहा है और काफ़ी अच्छी दूध वाले उसके जो भाई बच्चियाँ आई हैं। तो जो भी साथी भाई इसे ब्रीड पे काम करना चाहता है हरियाणा नस्ल पे, तो काफ़ी अच्छी मैं ये कह सकता हूँ पच्चीस हज़ार रुपये जो इसका भाई ने Rate भी रखा है। तो आज बहुत अच्छे अच्छे जो हरियाणा नस्ल के पशुधन जो भाई ने दिखाए हैं, जिसमें भाई सवर्ण कपिला भी शामिल है। और अभी जिसका आपको इंतज़ार था भाई, जो बुल को ख़रीदना चाहते हैं, यानी कि मुर्रा नस्ल के बुल काफ़ी भाई के पास है, वो भी काफ़ी अच्छा है, तो उसका भी भाई Rate पता करेंगे, एक बार एक एक जानकारी ले लेते हैं। तो ये देखें भाई, बहुत ही खूबसूरत जो मुर्रा नस्ल का एक जो बुल है, आप लोगों के लिए बता दूं खीरी कैटेगरी में है, काफ़ी अच्छा जो हम ये कह सकते हैं हाइट लेंथ के हिसाब से, और सींगों की भी क्वालिटी काफ़ी खास है। और एक एक जो चीज़ है वो आप लोगों को दिखाएंगे भाई, चला करके भी दांत भी दिखाएंगे। और आप उससे पहले एक बार ये देखें, टैल टैल दिखा देता हूँ मैं आपको। तो बिल्कुल घुटनों से नीचे का जो टैल है, टेस्टिकल का जो साइज़ है, काफ़ी अच्छा टेस्टिकल साइज़ और भाई इस बुल के हिसाब से पता चलता है, पीठ पुट्टे के हिसाब से तो कि इसकी माँ का भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है और भाई दूध भी काफ़ी अच्छा रहा होगा, ये भी पता करेंगे सारी बात। लेकिन आप लोगों को पहले बताऊँ मैं, ये बिक्री के लिए है तो एक एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, कवर करूंगा। चाल देखें, देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत जो चाल एक बुल की होती है, जो पैरों के मजबूत पैरों का ये बुल है भाई।
चाल इसकी।
और हाइट लेंथ के हिसाब से भी हम उम्मीद कर सकते हैं कि अभी खीरा है तो हाइट भी बहुत अच्छी निकाल करके आएगा। तो जो साथी अपने भाई डेयरी फार्म पे रखना चाहते हैं या सीमन के लिए रखना चाहते हैं तो उनके लिए एक बहुत ही अच्छा मैं ये कहूँगा ऑप्शन है आज। तो भाई आगे से भी आप देख सकते हो, बिल्कुल शांत स्वभाव का है, किसी प्रकार की भाई ये नहीं है कि भाई डरपोक हो ये हो, क्योंकि काफ़ी भाई मेलों में भी इसको लेकर के गया है, तो इस हिसाब से जो इसका डर जो भय है वो खुला हुआ भी है।
हाँ जी।
तो जो साथी भाई इसका सींग की क्वालिटी भी देखना चाहेंगे, एक एक चीज़ मैं कवर कर देता हूँ, क्योंकि जो बिक्री के लिए चीज़ होती है मेरा प्रयास रहता है उसको एक एक चीज़ दिखाऊं। ये सींगों की क्वालिटी देखें भाई, बिल्कुल छोटा सींग है, आगे का सींग है, और ये दूसरा सींग भी माथे की जो बनावट है सींगों के नीचे दबती हुई, और चेहरा का भी वो बड़ा साफ सुथरा चेहरा है। दांत दिखाए भाई, तो ये देखें भाई, बिल्कुल जो खीरा जो बोलते हैं दूध दांतों का मिल्क टीथ में ये अभी फ़िलहाल है। और जो काफ़ी अच्छे पशुपालक हैं वो जानते भी होंगे, जो आप इसकी जीभ देख रहे हो वो भी बिल्कुल ब्लैक में है, तो जो एक मुर्रा नस्ल की निशानी होती है।
बिल्कुल शांत स्वभाव जी।
ठीक है भाई, और बिल्कुल साफ सुथरा, और आगे की जो चद्दर कम्बल है वो भी बिल्कुल साफ सुथरी है, पैर भी काफ़ी मजबूत है जो आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। तो अभी इसकी रिकॉर्ड की बात करेंगे ताकि जो भी पता चले आप लोगों को। इसकी माँ का क्या रिकॉर्ड है भाई?
मदर मिल्क रिकॉर्ड है जी है छब्बीस किलो सात सौ ग्राम एच एल डी बी में।
26 किलो 700 ग्राम।
सात सौ ग्राम जी।
तो ये देखें भाई, 26 किलो 700 ग्राम HLDB में रिकॉर्ड है, सबसे बड़ी बात ये है।
हाँ जी।
तो इस रिकॉर्ड की भी आपको चीज़ मिल रही है साथ ही साथ, और इसकी फादर साइड से और
फादर साइड है जी अर्जुन कुंगड़।
अर्जुन कुंगड़ का ये फा-, फादर साइड।
और इसकी सिस्टर भी आज अपने पास दूध पे बाखड़ी होली जी, ये भी नौ दस किलो दूध है, साल भर की ब्याई होली।
अच्छा अच्छा,
सत्रह प्लस ने जी खारकी ने दूध दिया दो दांत ने।
फर्स्ट टाइमर ने भाई 17 के जी इसकी सिस्टर ने भी दूध दिया है, ये भी आपको जानकारी के लिए बता देते हैं साथ ही साथ। और इसकी माँ का जो 26 प्लस का दूध का जो रिकॉर्ड रहा है बड़ा काबिल तारीफ है, यानी कि 20-25 के जी दूध के पशुधन भाई मैं तो बहुत अच्छा मानता हूँ, और आप भी कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं। और ये टैग नंबर जब ही कहा भाई?
ना जी जब का नहीं है, बाद में लगवाया था।
अच्छा ठीक है,
इस तरह जो इस तरह पहले ब्यात की है ना उसमें रिकॉर्ड होया था जी। हाँ जी, इस जब ये होया था उसके नीचे कुछ दिक्कत हो गई थी, जब भैंस का दूध रिकॉर्ड नहीं होया।
चलो। तो अभी ये क्या है भाई, इस जो 26 किलो रिकॉर्ड है उसमें इसका अभी नीचे क्या है?
अब कटड़ा जी कोई नूर का।
कटड़ा, वो कोहिनूर का है और ये अर्जुन का है।
हाँ जी, यो अर्जुन का जी।
तो इसको बिक्री करना है आपने, तो क्या Rate मांग रहे हो भाई?
हाँ जी कर दें Rate जी फ़ोन कर लियो जिसने भी चाहिए जी, पंचायत हो पंचायती दे देंगे।
अच्छा तो यानी कि पंचायत को अलग Rate है, वैसे कोई लेगा तो उसके लिए अलग Rate है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो ठीक है भाई, ये देखें भाई, आपको जानकारी के लिए बता देता हूँ, दोनों बात बता दी है भाई ने। पंचायत के लिए भाई अलग Rate रखा है और वैसे कोई ख़रीदार होगा उसके लिए अलग Rate रखा है, क्योंकि भाई काफ़ी अच्छे पशुपालक ये सोचते हैं कि गांव में अगर जाता है तो भाई अगर कोई थोड़ा बहुत सस्ता भी चला जाए पंचायत के लिए तो कोई बड़ी बात नहीं होती। तो इसलिए ये पंचायत के लिए भी भाई ने रखा है। तो ये दोनों ऑप्शन आप लोगों को आज मिल रहे हैं, जो पंचायत खरीदना चाहती है या ब्रीडिंग पे काम करना चाहती है। तो जो इसकी साथ के साथ में यही है इसकी मदर, तो इसकी मदर भी दिखा देता हूँ आप लोगों को कवर करने के लिए, क्योंकि जो बिक्री वाली चीज़ है ताकि आप खरीदना चाहे पता चले।
हाँ जी, यही है इसकी माँ।
तो अभी बाखड़ी हो चुकी है और अभी भी आप अडर का जो साइज़ देख सकते हो, टैल देख सकते हो इसकी, और काफ़ी मिल्क वैन देखें भाई, कितनी लंबी चौड़ी मिल्क वैन है।
हाँ जी, बाखड़ी हो रही है।
तो ऐसा पशुधन आप लोगों को बहुत कम दिखाई देता होगा। और सींगों की जो मैं क्वालिटी की बात कर रहा था, आगे का सींग, तो इसकी जो मदर का भी सींग है बिल्कुल आगे का सींग है, यानी कि काफ़ी अच्छे जो करेक्टर है उस बुल में भी इस ब्यास के आगे आए हैं। और उसी तरह जो टैल है, उसी तरह जो दो चार बाल सफ़ेद हैं, यानी कि पूरे के पूरे गुण। और अब की बार जो ये को, कोई नूर का रिजल्ट है तो अभी छोटा है, यानी कि मैं आप लोगों को दिखाने का मकसद ये है कि अभी ये बाखड़ी हो चुकी है ब्यास, कहीं ये सोचे भाई अभी कोई ज़्यादा
हाँ जी। ये कोई नूरा कटड़ा जी। इसने भी जो को बढ़िया पालनी है इसने भी सेल कर देंगे।
बढ़िया पढ़ना होगा तो ठीक है।
हाँ जी।
तो ये भी बात बताई है भाई, ये छोटा जो कटड़ा है ये भी भाई अब की बार जो कोई नूर का है वो भी सेल कर देंगे। टेस्टिकल दिखा देता हूँ भाई, अगर सेल की बात कर दी तो भाई। तो ये साफ सुथरे जो टेस्टिकल हैं अभी से काफ़ी अच्छे टेस्टिकल का, और जो कोहिनूर के आप टैल की बात करें तो टैल थोड़ी ही छोटी आती है, लेकिन ये धीरे धीरे बड़ी हो जाएगी, कोई बात नहीं है, अच्छी टैल है। और बिल्कुल ब्लैक टैल के मैंने काफ़ी जो रिजल्ट देखे हैं कोहिनूर के, बिल्कुल ब्लैक टैल में आते हैं। और मैं थोड़ी खुबात भाई ने कम कर रखी है, यानी कि हेल्दी इतना अच्छा नहीं है। तो भाई ये सेल के लिए ये भी रखा है, तो इसका क्या Rate रखा है?
हाँ जी, ये भी रखा सेल के लिए। इसका जी फ़ोन पर कर लियो, जिसने भी चाहिए पसंद आओ ना, फ़ोन पर कर लेंगे जी इसका प्राइस।
हाँ फ़ोन पे कर लेंगे। तो ठीक है भाई, यानी कि दो जो कटड़े हैं सेल के लिए हैं, दोनों अदत हैं छोटे, यानी कि दो दांतों में। और आपको चार जो आज हरियाणा नस्ल की जो गायें दिखाई वो भी सेल के लिए दिखाई, और एक एक का Rate भी हमने बताया है। तो जो भी साथी इस पशुधन को कोई भी खरीदना चाहता है तो भाई के दिए हुए कॉन्टैक्ट पर संपर्क कर सकता है भाई, और उनके एड्रेस पर आकर के खुद पशुधन देख सकता है। तो एक बार एड्रेस बता रहा।
अपना जी गांव बालोट, जिला रोहतक है। मोबाइल नंबर आठ सौ तीस सात सौ अट्ठाईस अड़तीस चौबीस।
धन्यवाद भाई। वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और भाई का पशुधन कैसा उसने तैयार किया है उसके बारे में भी आप ज़रूर बताना। जय हिंद, जय भारत, जय गुरु।
राम राम जी।